so hello and welcome दोस्तो my name is वारुक you are watching technical frk for take related videos so let's get start so make sure subscribe our channel and press the bell icon दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे अपने youtube channel के लिए जी हाँ आप अपने youtube channel के लिए कैसे एक अच्छा सा hd pro thumbnail बना सकते हैं जी हाँ basically आज की इस वीडियो में आपको thumbnail बनाने सिखाने जा रहा हूं मैं जी हाँ कैसे आप एक अच्छा था thumbnail बना सकते हैं जो attractive हो clickable thumbnail हो दो तरह का thumbnail होता है एक होता है clickbait और एक होता है clickable clickbait कभी आपको नहीं करना है कि वह दोका हो जाएगा आपके users के लिए कि आप click thumbnail में बता रहे हो कुछ और और दिखा रहे हो कुछ और तो इसलिए आपको हमेसा clickable thumbnail बनाना है आपके topic के अनुसार और उसको आप कैसे HD वे में बना सकते हैं यानि कि attractive हो quality अच्छी हो और देखने से clickable thumbnail हो कि आपका कोई भी अगर आपका subscriber है वो अगर वीडियो अपने YouTube वीडियो के लिए तो आप वीडियो पेंट तक बने रहें कोई भी कुश्चन हो कोई भी डाउट हो कमेंट में करके मेरे को बता सकते हैं यानि कि कमेंट करके बता सकते हैं साथ ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा ले वीडियो अच्छा लगे तो एक तो फ्रेंट थमनेल बनाने के लिए सबसे पहले आपको जाना होगा पिक्सलेब में ऐसा अपके पास नहीं होता है तो आपको प्लेश्टोर में जाके पिक्सलेब सर्च करके डाउनलोड कर लेना यहां पे जब डाउनलोड करके इसको खोलेंगे तो इस तरह का कुछ इंट देके ओपर में ठीडर दिख रहा है तो यहां पर जाना है जाने के बाद आपको इमेज में मिलेगा यहां पर जब जाएंगे तो उपर बेदठिया आपको कॉस्ट brilliant कर दो टैप करने के बद यहां पर देखिए आपको आपको चार नंबर पर कॉस्टम शाइजस मिल जाता है इसमें यूटřूब थे अपको क्लिक कर देना है इसका जो साइज होता है वो हे 1280, यह साइज होता है तो इसमें आपको सिंपली ओके कर देना है तो यह देखिए हमारा thumbnail का size यहाँ पर open हो चुका है अब आपको simply क्या करना है यहाँ पर आपको आना है चार नंबर पर नीचे की तरफ से यहाँ पर आपको color में जाना है color में आपको कोई भी color अच्छा लगे उससाफ से आपने choice के हिसाफ से यहाँ पर color डाल सकते हैं simple color की बात करूं तो एक तरह का भी color लगा सकते हैं तो मैं white ले ले रहा हूं आपको दिखाने के लिए तो इस तरह का white में जाना है आपको यहाँ पर tick में आपको select कर देना है तो यह हमारा white हो गया इसके बाद ए वाले पर आना है यहाँ पर text आपको लिख देना है टेक्स पर आपको जिस तरह का अच्छा लगे जो भी लिखना चाहते है अपने वीडियो के इस आप से आप लिख सकते हैं तो जैसे मैं यहाँ पर दिखा दे रहा हूं how to make यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पर लिखने के बाद इसको आप अलग से design कर सकते हैं अपने text को यान आप चाहें उस तरह का अपने इस आप से लगा सकते हैं इसको आपको टिक करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर stroke में जाना है stroke में जाने के बाद इसको आपको अगर आप चाहें तो इसको stroke दे सकते हैं 16 बढ़ा के इसको 10 तक रख सकते हैं तो यह इस तरह का आपको बार से लिखने के बाद आपको सेट कर देना है यहाँ पर फिर टेक्स पे आना है टेक्स पे आने के बाद आपको जिस आप साब लिखना चाहते हैं यहाँ पर लिख सकते हैं जैसे हम लिख दे रहे को डेना है एस ट्र्म लेना है फिर और वह को लागत यहां आप चाहे तो इसका dus आपको करने के बाद आपको एक और टेक्स लिखना है यहां पर लिखने के बाद आपको दे देना है थमनेल लिख लिए हूँ इसको फिर से हम लोगों वही प्रोसेस करना है पहले हम फंट change करना है यानि कि font change करने के बाद इसको okay कर देना है okay करने के बाद आपको अगर यह अच्छा लगता है तो ठीक है otherwise आपको यह और color ले सकते हैं जैसे कि मैं आपको यहाँ पर blue लेकर दिखा दे रहा हूं तो blue लेने के बाद यहाँ पर आपको stroke में जाना है stroke में जाने के बाद आपको background के जैसे मैं बात कर रहा हूँ तो आप background चाहें तो यहां से लगा सकते हैं इस तरह से आपको करना है तो यह मैं ज़स्ट आपको दिखाने के लिए बता रहा हूँ आप जब भी thumbnail बनाएं, सोच के बनाएं, time से बनाएं clickable thumbnail बनाएं, ठीक है? यहां पर आप चाहें तो photo लगा सकते हैं यह plus वाले option में जाना है, from gallery चूज करना है चूज करने के बाद आपके पास जो भी photo हो, उसको आपको select कर लेना है तो मैं यहां पर आपको दिखा दे रहा हूँ कि आपको कैसे select करना है, gallery में जाईए gallery में जाने के बाद, आपको album में जाना है album में जाने के बाद आपको simply आपको जो photo है उसको choose कर लेना है तो चलिए मैं आपको दिखा दे रहा हूँ हमारा photos जो है, जैसे यह photo मेरे को लगाना है तो यहाँ पर मैं टिक कर लेता हूँ इसको आप क्रॉप कर लिजिए, क्रॉप करने के बाद आपको simply यहाँ पर ऐसे आके, जिस इसाब से आप चाहें, जितना चौड़ा करना चाहते हैं, उसको आप adjust कर सकते हैं, तो यह देखिए हैं हमारा thumbnail इस तरह से आप बना सकते हैं, तो मैं आपको पूरा live process यह करके दिखा रहा हूँ, आप पूरा गवर से देखें, कोई भी question और comment करके बता सकते हैं, साथी साथ में आपको डेमो के तौर पर बता रहा हूँ, अब जब भी thumbnail बनाएं, तो अच्छे से बनाएं, टाइम लेकर बनाएं, तो इसी तरह से आप बना सकते हैं, बनाने के बाद आपको simply इसको save कर लेना है, सेव इमेज पर जाएगा, यहाँ पर save to gallery करके यह आपको save हो जाएगा, तो आपको thumbnail बनके ready हो जाएगा, तो आप दिमाग से बनाएं, टाइम लेकर बनाएं, यह मैं यही आप से कहना चाहूँगा, ठीक है, यह मैं जस्ट आपको process बता दिया हूँ, कि आपको कैसे बनाना है, तो उम्मीद करता हूँ friends, यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, कोई भी question हो, comment करके बता सकते हैं, साथी साथ में वीडियो अच्छा लगे, तो एक like ज़रूर कर दे, क्योंकि आपको like से बहुत ज़्यादा motivation मिलती है, ऐसे ही काम करते रहने की, तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में,